पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। देखिए, Bihar की राजनीति में पल-पल कुछ ना कुछ ऐसा होता रहता है जिसकी वजह से हमारी कमेंट्री और मज़ेदार हो जाती है। अब कल ही आपको हम बता रहे थे किस तरीके से नीतीश कुमार को एक बार फिर से इंडिया गठबंधन में लाने का जो जुगाड़ है वो शुरू किया जा रहा है। देखिए, कांग्रेस की बात तो नीतीश कुमार मानने वाले हैं नहीं, लेकिन कांग्रेस से इतर एक ऐसा गठबंधन, एक ऐसा फ्रंट बनाने की तैयारी चल रही है जिससे नीतीश कुमार को आसानी से उनकी अपनी शर्तों पर इंडिया गठबंधन की तरफ लाया जाए, यानी भाजपा से दूर किया जाए। खैर, इस पूरे कार्यक्रम में कितना सफल हो पाता है विपक्ष वो भी देखना होगा, लेकिन उससे मजेदार बात आज फिर हो गया। एक बार फिर से नीतीश कुमार की पार्टी अपने ही गठबंधन के सहयोगी, सबसे बड़े सहयोगी भाजपा के आमने सामने खड़ी हो गई। देखिए, आपको पता होगा गिरिराज सिंह Bihar में भाजपा के एक बड़े नेता हैं, कद्दावर छवि है, हिंदुवादी प्रवृत्ति के हैं। उन्होंने एक यात्रा की घोषणा भी की है। 18 अक्टूबर को ये यात्रा भागलपुर से शुरू होने वाली है। लगभग 10,000 लोगों के इस यात्रा में उनके साथ चलने की बात सामने आ रही है और ये यात्रा पूर्णिया, सुपौल, अररिया होते हुए पूरे Bihar में घूमकर अंततः इसे चंपारण के आसपास कहीं समाप्त करने की बात चल रही है। लेकिन इस पूरे कार्यक्रम के दौरान जो रूट है और इसका टाइमिंग है उसको लेकर खासा चिंतित है Bihar के राजनीतिज्ञ। भाजपा के इतर अगर बाकी पार्टियों की बात करें तो राजद इस पर हमला कर रही है। राजद इसे आडवाणी के रथ यात्रा से जोड़ रही है और साथ ही साथ नीतीश कुमार को यह एहसास कराने में लगी हुई है कि नीतीश भाजपा के साथ रहकर गलती कर रहे हैं। यहाँ तक कि जो पार्टी के प्रवक्ता है राजद के मृत्युंजय तिवारी, उन्होंने तो ये तक कह दिया है कि नीतीश कुमार जब इस पूरे मामले पर नहीं कुछ बोलते हैं तो इसका मतलब यही है कि आगे चल के आने वाले समय में भाजपा के हिंदुवादी एजेंडे पर नीतीश कुमार भी चलेंगे और अपनी पार्टी का विलय भाजपा में करने जा रहे हैं वो। खैर, ये तो आरोप एक दूसरे पर लगाने की बात हुई, लेकिन वास्तविक तौर पर गिरिराज सिंह के इस यात्रा से बेचैनी किसी को क्यों होनी चाहिए? देखिए, यात्रा पर तो Bihar में कई नेता रहे हैं, नीतीश कुमार खुद यात्राएं करते रहे हैं। अभी हाल ही में आपने सुना है तेजस्वी यादव एक लंबी यात्रा करने के बाद फिर जब दुबई गए और वापस आने के बाद उन्होंने फिर एक सेकंड चरण उस यात्रा का शुरुआत करने की एक घोषणा की है। प्रशांत किशोर भी लगातार यात्राओं पर रहे हैं। तो आखिर प्रशांत किशोर, तेजस्वी यादव, नीतीश कुमार, इनकी यात्राओं और गिरिराज सिंह की यात्राओं में अंतर क्या है? दरअसल गिरिराज सिंह जो यात्रा करने जा रहे हैं उसकी शुरुआत भागलपुर के मां तारा मंदिर से करने जा रहे हैं और यहाँ से हिंदुओं को एकजुट करने के लिए इस यात्रा का उन्होंने रूपरेखा तैयार किया है। उन्होंने ये भी बयान दिया है कि वो इस यात्रा के दौरान हिंदुओं को एकजुट करेंगे और हिंदुओं के सेंटिमेंट की बात करेंगे। उन्होंने यहाँ तक कि हिंदू जनसंख्या को इस बात को लेकर अवगत भी कराया कि अगर हिंदू एकजुट नहीं होते हैं, इस यात्रा से नहीं जुड़ते हैं, तो आने वाले समय में हिंदुओं को काट दिया जाएगा, समाप्त कर दिया जाएगा। उनकी भाषा में उन्होंने यही प्रयोग किया है शब्दों का। अब जो यात्रा की टाइमिंग और यात्रा की उनकी जो रूट है उसमें भी कहीं ना कहीं पेच है। भागलपुर जहां पर पहले ही आपको याद होगा कांग्रेस के कार्यकाल के दौरान एक बहुत बड़ा दंगा हो चुका है। उसके अलावा वो क्षेत्र जहां मुस्लिमों की जनसंख्या अच्छी खासी है, किशनगंज, अररिया, पूर्णिया, इन क्षेत्रों से होते हुए वो जब गुजरेंगे तो निश्चित ही विवाद बढ़ सकता है। Bihar में नीतीश कुमार की पार्टी हर बार ये दम भरती रही है कि वो जिस तरफ भी रहे नीतीश कुमार, उन्होंने Bihar को कभी भी ट्रिपल सी के आग में नहीं झोंका है। देखिए, क्राइम और करप्शन तो अपनी जगह है, लेकिन कम्युनिज्म से नीतीश कुमार ने कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है, ये उनकी पार्टी बार बार चीख चीख कर कहती है। ऐसे में गिरिराज सिंह की इस यात्रा पर जब विवाद शुरू होता है, प्रशांत किशोर, नीतीश कुमार की पार्टी के लोग, तेजस्वी यादव के प्रवक्ता, यहाँ तक कि जन सुराज के लोग भी इस पर हमला कर रहे हैं, चिराग पासवान के सांसद भी इस पर बोल चुके हैं। ऐसे में अब जदयू ने अपनी चुप्पी तोड़ दी है। जदयू ने चुप्पी तोड़ते हुए जदयू के प्रवक्ता नीरज कुमार ने जो बयान दिया है उसे आप पहले सुनिए। आपने सुना, नीरज कुमार ने बिना किसी का नाम लिए इशारों इशारों में गिरिराज सिंह के इस कार्यक्रम पर ग्रहण डाल दिया है। उन्होंने इस कार्यक्रम के मंसूबे पर सवाल खड़े कर दिए हैं। इसी तरह एक चैनल पर बात करते हुए राजद के प्रवक्ता ने यह कहा है कि नीतीश कुमार या तो अपनी पार्टी का विलय कर लेंगे भाजपा में इस कार्यक्रम के बाद, या फिर नीतीश कुमार गठबंधन तोड़ लेंगे। नीतीश कुमार को उनके व्यवहार के विपरीत, समाजवादियों का जो व्यवहार रहा है उसके विपरीत इस गठबंधन में कई मुद्दों पर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ रहा है। तो क्या नीतीश कुमार की जो कुर्सी है, जो 2022 में परिस्थितियां बनी थी, आपको याद होगा भाजपा के लोगों ने जिस तरीके से नीतीश कुमार के ऊपर चापा चढ़ाया था, जिसके बाद नीतीश भाग खड़े हुए थे जो 2020 की चयनित सरकार थी उससे, और तेजस्वी को बैकडोर से सरकार में एंट्री मिल गई थी, क्या ऐसी परिस्थितियां फिर से आ सकती हैं? देखिए, जो राजद के लोग हैं वो तो यही कह रहे हैं कि नीतीश कुमार को कुर्सी से हटाने को लेकर हिंदुवादी एजेंडे पर काम करना शुरू कर दिया है गिरिराज सिंह ने, और इससे नीतीश कुमार को शुद्ध नुकसान होगा। तो क्या नीतीश कुमार ने एक बार फिर से भाजपा और भाजपा की रणनीतियों से तौबा कर लिया है? हमारे साथ बाबा जुड़े हुए हैं, बाबा को भी इसमें इन्वॉल्व करते हैं चर्चा में। और सबसे पहला सवाल मैं बाबा से यही जानना चाहूँगा बाबा कि ये यात्रा और इस यात्रा की परिकल्पना कहीं ऐसा तो नहीं कि पिछली बार भी इन्हीं कारणों से हिंदुवादी एजेंडे पर काम करने की वजह से नीतीश कुमार थोड़े भाजपा से सहम गए थे, थोड़ी दूरी बनाने लगे थे और दूरी इतनी बढ़ गई कि अंततः सरकार से अलग हो गए।
जी।
आज केंद्र में भी सरकार भाजपा की नीतीश पर डिपेंडेंट है, तो क्या ऐसी गलती गिरिराज सिंह को करनी चाहिए या ये गलती है भी या नहीं?
जी। नमन जी, सबसे पहले तो जो बातें आपने कही हैं उन बातों को अगर बहुत गंभीरता से देखा जाए तो एक परिस्थिति तो ऐसी पैदा हो रही है जिस परिस्थिति ने एक बार फिर से Bihar को वो धरती बनाने के लिए मजबूर कर दिया है, कहने के लिए मजबूर कर दिया है, जहां से एक नए प्रयोग शुरू होते हैं राजनीति के। गांधी जी को भी गुजरात से Bihar ही आना पड़ा था प्रयोग करने के लिए और अंग्रेजों को उन्होंने हटाया था।
जी।
खैर, इन सभी बातों के साथ साथ एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि
बाबा गा, गांधी और गिरिराज में बहुत अंतर है।
जी, मैं इसलिए ये बात बता रहा हूं कि चूंकि ये कड़ियां आंदोलन से जुड़ी हुई हैं और ये भी एक तरह से आप मानिए हमारे आपके लिए हो सकता है सेकुलरिज्म के लिए ये आंदोलन नहीं हो, लेकिन भाजपा के लिए तो आंदोलन ही है, क्योंकि ऐसा ही एक आंदोलन नब्बे के दशक में शुरू हुआ था जिसके रथ को Bihar नहीं रोका था।
जी।
तेईस अक्टूबर का वो दिन था और ऐसे ही हिंदुत्व के एजेंडे पर शुरू हुई थी।
बिल्कुल बिल्कुल। आडवाणी की यात्रा की बात कर रहे हैं आप।
जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं आडवाणी यात्रा की बात कर रहा हूं। और उस समय भी एक समाजवादी ने ही उस रथ को रोका था। आज भी एक समाजवादी विचारधारा की आप चर्चा सुन रहे होंगे पिछले चार दिनों से, लगातार आप चर्चा सुन रहे हैं और उसी बीच में जी कड़ियां जुड़ रही हैं और उसी बीच में नीतीश कुमार को बुलाना अपने पक्ष में और दूसरे पक्ष का ये कहना कि उधर कहाँ जा रहे हैं, आप तो इधर ही बढ़िया थे।
जी जी, कड़ियां जुड़ रही हैं, कड़ियां जुड़ रही हैं सारी। जी।
नीतीश कुमार के लिए विकट परिस्थिति है जिस नीतीश कुमार ने एनडीए गठबंधन में भारतीय जनता पार्टी को आप बार बार कहते हैं कि खूंटे से बांध करके रखा है, और पिछले लगभग तीस वर्षों में तीन दशक हो गए भारतीय जनता पार्टी के साथ उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर के अब तक दो हज़ार चौबीस तक भारतीय जनता पार्टी को कभी भी नीतीश कुमार ने इन दस सालों को अगर छोड़ दिया जाए तो जब भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई, पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई, इस बीच में वो निरंकुश जरूर हुई है नीतीश कुमार की दृष्टि से अगर देखा जाए तो।
जी।
उसने अपने एजेंडे लागू किए हैं, उसने बहुत सारी ऐसी बातें की हैं जो उसके पास सत्ता में रहने हुए रहते हुए और पूर्ण बहुमत था इसलिए किया। लेकिन इस बार 2024 में परिस्थितियां बदली हैं, उसके बाद अगर भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्व के एजेंडे को लेकर के चलती है तो इसके पीछे मेरा जो मानना यह है कि 2024 के एजेंडे जिस तरह से सेट किए गए थे राम मंदिर को लेकर के, कि राम मंदिर का निर्माण आनंद फानन में किया गया, उस निर्माण आधे निर्माण में रामलला की मूर्ति को स्थापित किया गया और इसको 2024 के चुनाव में फायदे के लिए जोड़ा गया था, लेकिन वो मिला नहीं।
हाँ। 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 हाँ।
आज उसी चीज का फायदा आपने दो राज्यों में जरूर देखा होगा। एक तरफ हरियाणा में जहां कहा जा रहा था कि पूरी तरह से ध्वस्त हो गई है भारतीय जनता पार्टी, सत्ता में वापसी नहीं करेगी तीसरी बार, लेकिन किया, पिछली बार से भी बेहतर किया।
निश्चित निश्चित। हाँ। हाँ।
वहीं जम्मू कश्मीर की बात कर रहे हैं तो वहां भी हुआ। यानी कि भारतीय जनता पार्टी का यह मानना है कि कहीं ना कहीं वो अपना एजेंडा अगर छोड़ देती है तो वो सक्षम नहीं है।
जी, मतलब एक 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 बड़ा वोट बैंक हिंदुओं का ही है, उस वोट बैंक पर ही भाजपा को सर्वाइव करना पड़ेगा।
इससे पहले भी दो जी।
बाकी सभी जो जाति और धर्मों को उन्होंने जब अपनी तरफ आकर्षित करने की कोशिश की तो जो घटना हुई है चुनावी अयोध्या में, वो वो ये साबित करती है कि भाजपा अपने मूल उद्देश्य से भटकती है तो उसका वोट बैंक में ह्रास ही होता है।
जी।
खैर आप, आपने बात कही बाबा कि जदयू के कार्यालय के गेट के खूंटे से बंधी हुई है रहती है भाजपा।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
जानवर दो ही प्रकार के होते हैं जो खूंटे में बंधे होते हैं, उनके दो ही प्रवृत्ति होती है।
जी। जी।
एक जो उस खूंटे में अपना सुरक्षा और सहजता प्राप्त करता है, उसे पता होता है कि वो दूर में कहीं भी रहे लेकिन उस खूंटे पर आएगा तो उसे भोजन पानी मिल जाएगा और सुरक्षा भी मिल जाएगी।
जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
और एक दूसरा जानवर होता है जो उस खूंटे में अपने आप को कभी सहज महसूस नहीं करता है, वो उस खूंटे को तत्कालीन स्वीकार तो लेता है नथ की वजह से, लेकिन उसमें प्रवृत्ति जरूर रहती है कि जिस दिन मौका मिले वो खूंटा तुड़ा कर भागता है।
जी जी जी। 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 नहीं, शेर वगैरह टाइप का जानवर जो होता है, शेर वगैरह टाइप का जो जानवर होता है उसको आप तो कुछ समय समय के लिए जी जी जी
क्या भाजपा जी जो घरेलू डोमेस्टिकेट नहीं किया जा सकता वो तो बेचैन रहेगा ही। आप मैंने कोई भी उस तरह के प्रवृत्ति के जानवरों को आप बांध नहीं सकते हैं। खैर इस कहने का मेरा मकसद यही था कि आपने जब कहा आडवाणी की यात्रा की, तो आडवाणी की यात्रा का जो बाई प्रोडक्ट था वो तो बड़ा दुखदाई था।
जी जी। जी। जी।
गोधरा कांड, जो पूरा मामला राम मंदिर को लेकर हुआ, बाबरी विध्वंस, ये सब तो उसी के बाई प्रोडक्ट्स हैं। तो अगर गिरिराज सिंह ऐसे किसी और कार्यक्रम की तरफ बढ़ रहे हैं तो क्या भाजपा आने वाले 50 सालों की राजनीति अपनी मजबूत करने के लिए करने जा रही है, या टेम्पोररी गोल है कि 2025 के इलेक्शन में Bihar में टेम्पोररी इस राम मंदिर के मुद्दे को, हिंदुत्व के मुद्दे को भुनाया जाए, खासतौर पे उन क्षेत्रों में जहां मुसलमानों की जनसंख्या ज्यादा है।
जी।
हमने हमने हम एक एग्जाम्पल यहाँ देना चाहेंगे बाबा, हरियाणा में भाजपा के आईटी सेल द्वारा एक वीडियो, एक फोटो वायरल कराया जा रहा है जहां कांग्रेस के जितने मुस्लिम प्रत्याशी जीते हैं उनके जीत का मार्जिन बहुत ज्यादा है, पचास हजार, एक लाख, दो लाख।
जी। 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 जी।
वहीं हिंदू प्रत्याशी जो जीते हैं भाजपा की तरफ से, उनके जीत का मार्जिन 2000 और 500 तक वोटों तक का है।
जी। जी। जी।
तो साबित करना चाह रहे हैं कि मुस्लिम काफी एकजुट है और उस हिसाब से हिंदुओं के वोट में काफी ह्रास हो रहा है।
जी।
तो क्या ये वाला रिटोरिक भी यहाँ लगाया जाए, क्योंकि हरियाणा वाला फॉर्मूला ये सफल रहा है भाजपा।
जी। नमन जी, आपने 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 जो फार्मूला बताया उसी फार्मूले पर मैं, मेरे पास एक फार्मूला है कि हरियाणा में जो रिजल्ट आया है उसमें सवर्ण जाति के बावन लोग भारतीय जनता पार्टी से सत्ताईस जीते हैं, जो बावन जीते हैं उसमें सत्ताईस हैं।
जी।
जाट समाज से तेईस में से तेरह जो हैं वो कांग्रेस के या उनके गठबंधन के साथ गए हैं। ब्राह्मण आठ में से सात BJP से जीते हैं।
जी।
इसके अलावा ओबीसी में सोलह में से तेरह BJP से जीते हैं।
जी।
यानी कि आप जो कह रहे हैं कि हिंदुत्व सेंटीमेंट को सामने लाना और ये कहना कि संगठित हिंदू सुरक्षित हिंदू, ये नारा है गिरिराज सिंह का।
हम्म। उन्होंने तो ये उन्होंने तो ये तक कह दिया कि काट दिए जाएंगे अगर ऐसा कुछ होता है।
गिरिराज सिंह जी जी बिल्कुल बिल्कुल। और उन्होंने शुरुआत कहाँ से की है तो भागलपुर से, जो इसलिए जाना जाता है कि यहाँ एक बहुत बड़ा दंगा हो चुका है और वहां से शुरू होकर के वो कटिहार जाते हैं उन्नीस तारीख को, बीस तारीख को पूर्णिया, इक्कीस तारीख को अररिया और बाईस तारीख को किशनगंज जाते हैं जाते हैं।
जी। जी जी।
और उस किशनगंज जहां गिरिराज सिंह ने आज से एक सप्ताह पहले ये कहा है कि वो चाहते हैं कि एक बार किशनगंज से चुनाव लड़ें और हिंदुओं को ये एकजुट करके ये बताएं कि किशनगंज में भी हम अपनी सरकार और अपनी जीत कायम कर सकते हैं।
बाबा एक बात और याद दिलाना चाहूंगा, केवल गिरिराज सिंह नहीं, अमित शाह का भी ध्यान लगभग उस तरफ ही होता है।
जी, इसके, इसके अलावा नमन जी और भी जो बहुत सारी बातें हैं जिसको आप बहुत गंभीरता से अगर देखिएगा तो आपको दो तीन चीजें इसमें बड़ा मजबूत नजर आएंगी।
हाँ। हाँ।
पहली बात यह कि नीतीश कुमार इससे पहले भी भारतीय जनता पार्टी को झटका दे चुके हैं।
जी।
भारतीय जनता पार्टी का Bihar में आप एक भी ऐसा नेता बनाइए, बताइए जो मुख्यमंत्री की क्षमता रखता हो और अपने अलावा किसी को जिताने की क्षमता रखता हो।
जी।
सिर्फ एक नेता का भी नाम मैं पूछ रहा हूं कि जो अपने क्षेत्र के अलावा किसी को जिताए।
नहीं, अ, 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 ये, ये एक, एक ऐसी प्रजाति है जो भाजपा को मिल नहीं रही है।
बिल, बिल्कुल बिल्कुल नमन जी। और नीतीश कुमार ने क्या किया है कि पिछले 20 वर्षों में भारतीय जनता पार्टी को उस लायक छोड़ा ही नहीं है कि उसके कोई भी नेता सर उठा के जीत सके। आप देखिए ना, स-, सम्राट चौधरी जिनको ला करके नीतीश कुमार के सामने खड़ा किया गया था, आपको पता है किस परिस्थिति में खड़ा किया गया था ना?
जी, जी।
इसलिए खड़ा किया गया था कि वो नीतीश कुमार को खुले मुंह जवाब देते हैं।
जी।
विजय सिन्हा को क्यों लाया गया था?
जी।
भरी सदन में उन्होंने नीतीश कुमार को कोट किया था, इसलिए उनको सामने लाया गया था।
जी, जी।
और ये दोनों उसी खूंटे में बकरी की तरह बंधे हुए हैं।
हाँ।
आज समझिए कि नीतीश कुमार इनके घर जाते हैं और जाकर के इनके गृह प्रवेश में या कह लीजिए कि इनके पूजा में शामिल होते हैं, तो उस समय आप देखिएगा हाथ बांध के किस तरह से खड़ा रहते हैं। जब नीतीश को मन करता है तो भारतीय जनता पार्टी के लोगों को बुला लेते हैं, जब मन करता है तो कहते हैं कहाँ आ रहे हो तुम, दरवाजा तुम्हारे लिए बंद है अभी।
हाँ। हाँ।
तो ये परिस्थिति से निकलने के लिए भारतीय जनता पार्टी के पास अभी दूसरा कोई समय नहीं है। और आप जो एक बहुत महत्वपूर्ण बात कहते हैं कि नीतीश कुमार जितना अधिक कमजोर हो रहे हैं तो उनके कुर्सी को लूटने के लिए गदर मचा हुआ है। कभी आपने देखा है किसी ट्रक पर से कोई सामान पलट जाना?
जी, जी। हाँ।
पलटता है तो क्या होता है? पूरा गांव पूरा जवार देखिएगा दौड़ करके आता है, जिसके पास जो बर्तन होता है वो लूट करके ले जाना चाहता है।
जी। हाँ।
वही स्थिति Bihar की राजनीति की हो रही है। और Bihar की राजनीति में कहीं ना कहीं जो भारतीय जनता पार्टी अपने एजेंडे से अलग हो गई थी, राम मंदिर के निर्माण के बाद भी उसको फायदा नहीं मिला, तो भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लग रहा है कि एक बार फिर से हार्डकोर जो हिंदुत्व वाले नेता हैं उनको सामने किया जाए।
हाँ। हाँ।
अब यहीं तक बात नहीं रुकेगी।
जी।
गिरिराज सिंह के अलावा आप बहुत जल्द आप देख सकते हैं कि अभी खाली बैठे हुए हैं, अ, अश्विनी चौबे भी, उनको भी सामने लाया जाएगा।
हाँ।
और आप समझिए कि ये पूरी की पूरी कहानी जो आप बता रहे हैं कि CM पद नीतीश को निपटाने की पूरी तैयारी है, ये तैयारी सिर्फ वहीं से शुरू नहीं हुई है। इस तैयारी के पीछे और भी कई लोग हैं।
जी।
ओवैसी का इधर आपने आ-, आवाज सुना होगा, ओवैसी भी पूरी तैयारी में है 2025 के चुनाव में।
हाँ, हाँ। जी, जी।
तो किसको डैमेज करेंगे? मैं एक और बात बहुत महत्वपूर्ण है जो अंतिम में कह दूं नमन जी, कि नीतीश कुमार को इस बात का डर है कि कहीं समाजवादी धारा की पूरी की पूरी प्रजाति समाप्त न हो जाए।
जी।
अगर लालू प्रसाद का
ये डर अगर नीतीश को है भी नहीं तो डर तो दिया जा रहा है उनके फेलो समाजवादियों द्वारा।
जी
अखिलेश भी यही दबाव डालना चाहते हैं कि समाजवादियों को बचाने की जिम्मेदारी अब नीतीश कुमार की है।
और एक एक और महत्वपूर्ण बात है नमन जी ना, कि इसमें एमओआई समीकरण जो है, मुस्लिम और यादव समीकरण, नीतीश कुमार को इस बात का डर लग रहा है कि नीतीश कुमार का जो 20-22 प्रतिशत, माफ कीजिएगा, लालू प्रसाद का जो 20-22 प्रतिशत वोट है वो नीतीश कुमार का कोर वोटर है।
क्योंकि बाकी सभी तो युवा हैं। हम्म।
कैसे है? तो जब जब भारतीय जनता पार्टी से नीतीश कुमार नाराज होते हैं तो डराते लालू प्रसाद को दिखा करके कि हम उधर चले जाएंगे।
जी। जी।
यदि लालू प्रसाद भी समाप्त हो गए तो नीतीश कुमार का बेस पॉइंट ही समाप्त हो जाएगा। तो एक, एक जी बिल्कुल, एक तरफ जहां आप देखिएगा कि लालू प्रसाद को चारों तरफ से घेरने के लिए ओवैसी को और प्रशांत किशोर को लगाया गया है, वहीं नीतीश कुमार को घेरने की भी पूरी तैयारी हो गई है।
बिल्कुल, वो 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 वोट छितरा जाएगा जरूर।
और यही कारण है कि सभी चिल्ला चिल्ला करके कह रहे हैं कि नीतीश कुमार जी आ जाइए, आ जाइए।
जी।
यही आकर के मामला अटका हुआ है।
ए, ए, एक आखिरी सवाल मेरा और है बाबा, तो नीतीश कुमार तो कहीं ना कहीं स्थिति में फंस गए हैं।
जी।
नीरज कुमार का बयान देना भी ये इशारा करता है कि जदयू बहुत खुश नहीं है गिरिराज सिंह के इस कार्यक्रम से और विघ्न कहीं ना कहीं पड़ गया है इनके रिश्तों में।
जी। जी।
क्या रिश्ते 2022 के, के जैसे खराब हो सकते हैं? क्या नीतीश कुमार को ये डर है? और क्या आप भी ये मानते हैं बाबा कि ये जो कार्यक्रम शुरू हुआ है गिरिराज सिंह का, ये दरअसल नीतीश को फायदा, एनडीए को 25 में फायदा पहुंचाने के लिए कम है और भाजपा के स्वावलंबन, भाजपा के अपने दम पर सरकार बनाने की ओर या ताकत बढ़ाने की ओर ज्यादा है, इससे नीतीश कुमार डैमेज होंगे?
जी। सिंपल सी बात है कि जो आपने देखा होगा कि आज से पंद्रह दिन पहले जो जो राष्ट्रीय जनता, माफ कीजिएगा, जनता दल यूनाइटेड की जो कार्यकारिणी की बैठक हुई, उसमें तीन बातें बहुत महत्वपूर्ण नजर आई।
जी।
एक, जो अंदर में हंगामा चला, जो खास करके भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में जो लोग थे उन लोगों के विरुद्ध एक माहौल बनाने की कोशिश की गई।
जी।
आपको मालूम होगा कि अशोक चौधरी से लेकर के संजय झा, संजय झा से लेकर के विजय चौधरी, विजय चौधरी से लेकर के ललन सिंह तक सभी चाहते हैं आज की डेट में।
जी। जी। हाँ, गुट गुटबाजी सार्वजनिक है अब, अब उनकी।
बिल्कुल बिल्कुल, दो दो खेमे में बट गई है। और इधर जो दो तीन एजेंडे भारतीय जनता पार्टी ने लाए हैं और उस एजेंडे पर मुहर न लग करके उसको जेपीसी को दिया गया है, चाहे वो वक्फ बोर्ड का मामला हो या अन्य मामले हो, उसको लेकर के भी कहीं ना कहीं बटा हुआ है पूरा समाज।
हाँ। जी।
और यही कारण है कि नीतीश कुमार को ऐसा लगने लगा है कि अगर वो अभी के स्थिति में हैं तो चुप रहने में उनको भलाई है।
जी।
और कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लगने लगा है कि यही वो मौका है जब चारों तरफ से नीतीश कुमार को अगर चाप दिया जाए तो पूरा का पूरा ये धारा ही चप जाएगा।
जी। चलिए, तो हम दर्शकों, हमने आपकी जिज्ञासाओं को शांत करने की कोशिश की, हमने उन सवालों का जवाब दिया जो शायद आपके जहन में होंगे भी नहीं। आज जिस तरीके से इस गिरिराज सिंह के कार्यक्रम के शुरुआती दौर में ही, अभी भ्रूण फेज में ही है, और उसी दौरान जब पैनिक हो जा रही है जदयू, राजद उसका पूरा फायदा उठाने की कोशिश कर रही है, तो निश्चित ही डर इस बात का जरूर लगता है कि आगे चल के ये रिश्ते बहुत लंबे चलने वाले नहीं हैं। जो एक डर बना हुआ था सभी के बीच में कि नीतीश कुमार आधे रास्ते में मोदी का साथ छोड़ सकते हैं केंद्र में भी, वो शायद आने वाले समय में सच हो सकता है। अगर गिरिराज सिंह जैसे नेताओं को भाजपा चुप नहीं कराती है या रोकती नहीं है, तो निश्चित ही ये विवाद किसी वक्त बहुत बड़े जंगल के आग का रूप ले सकता है। अगली खबर में जल्दी मुलाकात करते हैं। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।